नमस्कार दोस्तों आज मैं जिस टॉपिक के पर बात करने जा रहा हूं वो है गैंग्लियन सीस्ट तो मैं पहले इसका कौस बताऊंगा उसके बाद जो साइनन सिंटॉम्स है वो बताऊंगा और उसके बाद जो जो हुमिपेथिक मेडिसिन है वो सब मैं आपको बता लूँग तो चलिए सुरू करते हैं तो क्या है यह गैंग्लियन सीस्ट और कहां पर होता है ज्यादा तर गैंग्लियन सीस्ट यह जो डिस चॉइंट होता है यहां पर होता है गैंग्लियन सीस्ट और यह कैसे होता है काड़न क्या है इसका तो मूल काड़न पता नहीं किसी को पर जो यह दिख चैज क्याई है यह लau चुर्जंग मैं फॱ ऊजोग प्रिंद को और यह आपको बता दूंगा कि यह जो टेंड़न है टेंडन के ओपर जो टेंडन सीट grow एक लिखुंग जून इंद्य जो पर यह गेंडलियों propeard d तो यह टेंडन सीट एसको साइनोगीयल सीट भी कह सकते है, क्योंकि यह जो सििस्ट है इसके अंदर पानी सा अ भढ़ जाता है, यह जब भढ़ने के बाद बहुत पुरा भढ़ जाता है, तो हम उभढ गैंगलीयन शिस्ट कहते है, यह जो synovial fluid इसके अंदर यह cyst के अंदर synovial fluid रहता है तो आप उसको tendon seat या synovial seat भी कह सकते हैं तो यहाँ पर जो tendon, ligaments, muscles and bone रहता है अभी-कभी यह जो tendon seat है यह कमजोड पर जाती है और इसके उपर synovial fluid जमा होने से यह ganglion cyst बड़ा हो जाता है तो यह था कारण and इसके बाद silence symptoms क्या क्या आएगा अगर यह हुआ तो ज्यादातर लोगों में pain बहुत rare है pain हो सकता है और यह pain ही होता है पर दूसरा कोई silence symptoms नहीं होगा अगर यह हुआ तो इसका treatment कैसे करें मेरे चेंबर पर बहुत ganglion cyst लेकर पेसेंट आते हैं मैं treatment करता हूं बहुत फाइदा मिलते हैं result मिला है बहुत अच्छा और यह हुआ तो आपको बहुत काम का जिस हाथों में करते हैं जिस हाथों में आपका हुआ है वह बहुत काम थोड़ी रेस्ट में पड़ेगा हाथ को रेस्ट में रखना पड़ेगा इसके बाद जो जो होमियोपैथि में आपको बताती हूं इसका बहुत अच्छा medicine है एक जो की है होमियोपैथि में कैलकरिया फ्लोर को आपको लेना कैसे है और 6-6 पे लेना है 6-6 या 30 पे ले सकते हो अगर आप 6-6 पे लेग तो आपको 4 टेबलेट दिन में 4 बाल लेना है विट वाम वाटर यह आपको गैंग्लियन सीस्ट करने में बहुत अच्छी रिजल देती है उसके बाद एक medicine है जो की है थूजा थूजा को आपको 1M potency में लेना है सुबह साम दो बार लेना है दो बुंद करके टांग पे तो आपको बहुत अच्छी रिजल मिलेगी तो य थैंक यू दूने बाद